हेलो फ्रेंड्स, आपने मेरा पिछले वीडियो तो देख लिया होगा कि how to create a bootable USB drive, bootable USB drive कैसे बनाते हैं। आज इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि वो bootable usb drive को यूज़ करके लैपटॉप या कंप्यूटर को फॉर्मेटिंग कैसे करें। तो बिना देर के शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं अविनाश और आप देख रहे हैं Abinash world. Let's start. Simply मैं अपने कंप्यूटर को बूट करूंगा, तो बूट हो रहा है। उसके बाद मुझे एफ ट्वेल्व प्रेस करना है। स्क्रीन पे देख सकते हैं एफ ट्वेल्व यानी बूट ऑप्शन। उसके बाद स्क्रीन पे मेरे ऐसा, ऐसा कुछ आ जाता है। तो सबका थोड़ा थोड़ा अलग हो सकता है। मेरा यूएसबी स्टोरेज सबसे ऊपर है, आपका यूएसबी स्टोरेज सबसे नीचे या मिडिल में हो सकता है। तो अगर आपका ऊपर आ रहा है यूएसबी स्टोरेज, यूएसबी स्टोरेज पे आप एंटर क्लिक करें। उसके बाद स्क्रीन कुछ ऐसा लोड होगा। फोकस थोड़ा बहुत, फोकस का थोड़ा बहुत इशू रहेगा। <clears throat> लोड हो रहा है, ये देख सकते हैं ऊपर ब्लिंक हो रहा है। डिपेंड करता है सिस्टम पर, कभी भी थोड़ा थोड़ा टाइम भी ले लेता है। फिर ऐसे वो स्टार्ट होता है, लोड करता है विंडोज़ को। ऐसे विंडोज़ स्टार्ट होने के टाइम पे लोड होता है ना, सेम उसी तरह लोड होगा ये। <clears throat> फिर बाद में आपके सामने स्क्रीन पे कुछ ऐसा आएगा, इंग्लिश लैंग्वेज रहेगा, इंग्लिश रहेगा, आपको इस पर कुछ चेंजेस नहीं करना है। अगर इंग्लिश नहीं है तो आप चेंज कर लीजिए, तो रहने दीजिए। फिर नेक्स्ट करूँगा मैं, फिर इंस्टॉल नाउ पे मैं क्लिक करूँगा। फिर ये लोड होगा। लोड होने के बाद कोई ऐसा आएगा जिसमें applicable notice and licence terms, मैं इसको एक्सेप्ट करके, एक्सेप्ट द लाइसेंस करके मैं इसको नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा। फिर एक ऊपर आता है अपग्रेड, नीचे आता है कस्टम, मैं कस्टम पे क्लिक करूँगा। उसके बाद आएगा ये स्क्रीन। उसके बाद मैं आपको लेके चलता हूँ हमारे लैपटॉप, लैपटॉप स्क्रीन पे, जिसमें मैं एक वर्चुअल बॉक्स पे ये चीज़ आपको करके दिखाऊंगा, क्योंकि लैपटॉप में फॉर्मेटिंग करने नहीं वाला हूँ अभी, क्योंकि पता है ना थोड़ा बहुत प्रॉब्लम हो जाता है laptop formatting करके, फिर से सब सेटअप करना पड़ता है। मैं आपको लैपटॉप स्क्रीन पे लेके चलता हूँ जहाँ पे मैं, अ, वर्चुअल बॉक्स में आपको वो करके दिखाने वाला हूँ। बाहर से स्क्रीन पे जहाँ पे आपको दिखाया था कि डिवाइस आ रहे थे, वहीं से स्टार्ट करेंगे। Same install now, setup is starting. और ये काफ़ी ज़्यादा टाइम लगने वाला है क्योंकि वर्चुअल बॉक्स पे है और विंडोज़ है, मैं थोड़ा उसमें रिसोर्सेज कम दे रहा हूँ। तो मेन प्रोसेस आपको दिखाऊंगा, बाकी वीडियो में पॉज कर दूंगा जहाँ पे वो इंस्टॉल हो रहा होगा वो मैं पॉज करके रखने वाला हूँ, ठीक है।
देखते हैं, थोड़ा टाइम देते हैं इसको, कितना टाइम लगेगा स्टार्ट होने में देखते हैं। ये आ चुका है, सेम मैंने आपको ऑलरेडी दिखा चुका हूँ मैं, ये न्यू नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद आपको कस्टम सिलेक्ट करना है, ओके। फिर डिवाइस जो है आपको <clears throat> उस टाइम उस केस में आपके सिस्टम पे वो डिवाइस जो है मल्टीपल डिवाइस रहेंगे, बट मैंने अभी वर्चुअल बॉक्स लिया तो उसमें एक ही है, तो मैं इसको ऐसे न्यू कर दूंगा, इसको न्यू करके अप्लाई कर दूंगा मैं। देखते हैं तो हाँ, आपको कुछ सिस्टम ऐसा मिलेगा आपको, आपका सी ड्राइव, ये आपका सिस्टम रिजर्व, सी ड्राइव को आपको क्या करना है, फॉर्मेट करना है एज यूजुअल। मतलब स्टार्टिंग में बता, बता रहा हूँ मैं आपको, आपका सिस्टम ऐसा ही रहेगा। सी ड्राइव को ओनली सी ड्राइव को फॉर्मेट करना है, बाकी डी ई एफ जेड जो भी आपका ड्राइव रहेगा उसको फॉर्मेटिंग नहीं करना, ओनली सी ड्राइव को करना है। उसके बाद कर देना नेक्स्ट। उसके बाद ये इंस्टॉलेशन होगा, इसमें काफ़ी ज़्यादा टाइम लग सकता है, डिपेंड अपॉन आपका सिस्टम कितना फास्ट है क्या है। मेरा वर्चुअल बॉक्स है तो मुझे ये अप्रॉक्स हाफ एन आवर या तो उससे ज़्यादा भी लग सकता है। मेन सिस्टम पे अगर सिस्टम आपका डिसेंट रहेगा पंद्रह मिनट दस मिनट में ही हो जाता है। तो मैं वीडियो पॉज कर देता हूँ, जैसे ये कंप्लीट होता है नेक्स्ट जो प्रोसेस जहाँ पे मैं नेम एंट्री करूँगा, जहाँ पे कुछ सेटिंग चेंजेस करूँगा, उस चीज़ पे आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ पे मैं फालतू का वीडियो अगर बढ़ाऊंगा तो वीडियो एक घंटे का हो जाएगा, तो मैं नहीं बढ़ाना चाहता हूँ। तो जैसे ही आके यहाँ पे एंड होता है, ये इंस्टॉलेशन फिनिश होता है, तब मैं आपको दिखाने वाला हूँ। चलो हो चुका है ये, काफ़ी ज़्यादा टाइम ले लिया, मैं भी फोर्टी मिनट्स I think मेरे ख्याल से ले लिया इसने। फिर ठीक है, लोड हो रहा है, अभी देख सकते हैं आप काफ़ी स्लो लोड हो रहा है। जैसे मैंने बोला वर्चुअल बॉक्स पर रन कर रहा हूँ, मेरा एट जी बी रैम है, मैंने इसको फोर जी बी रैम दिया हुआ है, मिनिमम फोर जी बी रैम का रिक्वायरमेंट रहता है, और काफ़ी ज़्यादा हार्ड डिस्क दिया हुआ है मैंने, तो थोड़ा सा प्रॉब्लम हमें फेस करना पड़ेगा, मीन स्लो होगा। तो देखते हैं और कितना ज़्यादा टाइम लेता है, काफ़ी जल्दी हो जाएगा बाय द वे। अभी देखते हैं फिर लोड हो रहा है, हो रहा है, स्टिल लोड हो रहा है। अभी दिखा रहा है गेटिंग डिवाइस रेडी, तो स्क्रीन में एडजस्टमेंट नहीं हो रहा, तो थोड़ा नीचे मैं ड्रैग कर लेता हूँ, और फुल स्क्रीन में नहीं कर सकता इसको और ज़्यादा, क्योंकि मेरा रिकॉर्डिंग में मुझे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होगा, रिकॉर्डिंग काम नहीं करता उतना अच्छे से, बा, बार बार कट जाता है। सो ऐसे getting ready, you are getting things ready for you, ऐसे कैसे कुछ तो बोलता रहता है वो। देखते हैं कितना टाइम और लेता है, इसमें टाइम थोड़ा लेगा। मैं जैसे कि आपको बोला नॉर्मल सिस्टम पे भी थोड़ा दो तीन मिनट तक टाइम ले सकते हैं, मेरे में दस, दस मिनट तक टाइम ले सकते हैं, क्योंकि वर्चुअल बॉक्स के अंदर मैं विंडोज़ टेन इंस्टॉल कर रहा हूँ। विंडोज़ टेन एक्चुअली थोड़ा डिसेंट सिस्टम पे भी थोड़ा स्लो रन करता है विंडोज़ टेन, प्रोसेसिंग पर काफ़ी रहता है और काफ़ी अच्छा ऑपरेटिंग सिस्टम है, one of the best after Windows seven के बाद काफ़ी अच्छा है ये। विंडोज़ एट और एट पॉइंट वन तो फेलियर था ऑलमोस्ट, बट एट पॉइंट वन फिर भी थोड़ा लोग यूज़ कर रहे थे, एट तो फेलियर ही था, बहुत रेयरली यूज़ होता था वो, और आज तो मुझे लगता नहीं कि कोई यूज़ करते होंगे विंडोज़ एट पॉइंट वन को यूज़ करते होंगे तो पता नहीं, चांसेस है, बट एट तो कोई यूज़ नहीं करता होगा। ऐसे getting ready, getting ready new new few things for you, ऐसा कुछ वो बोलेगा अभी, तो होने देते हैं। लोडिंग ख़त्म होते ही ये आ चुका है, देखते हैं फिर भी काफ़ी ज़्यादा स्लो है, बट इसीलिए मैं काफ़ी ज़्यादा पॉज कर रहा हूँ। अगर लाइव मेरा सिस्टम फॉर्मेटिंग होता तो एक थर्टी मिनट्स के अंदर कंप्लीट होता, थर्टी फोर्टी फाइव मिनट्स मैक्सिमम के अंदर पूरा अभी तक कंप्लीट होकर मेरा सिस्टम रेडी टू यूज़ होता। आ, कोई नहीं, देखते हैं कितना टाइम और लगता है।
आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। लोड होने के बाद यूनाइटेड स्टेट्स में इसको रहने दूंगा, येस कर दूंगा। फिर भी थोड़ा लोड होता है, फिर भी अभी थोड़ा देखते हैं। मैं सिलेक्ट करूंगा इंग्लिश इंडिया, इंग्लिश इंडिया में सिलेक्ट करने जा रहा हूँ, येस। कीबोर्ड लेआउट स्किप कर दूंगा। Now have some important setup to do, ऐसे काफ़ी कुछ बोलेगा वो, फिर धीरे धीरे करता जाएगा। Now let's see what's new from Windows. देखते हैं, लोड होने देते हैं इसको। दिखा रहा फिर से जस्ट ए मोमेंट, फिर ये लोड होगा। और setup for personal use, next. तो मैं इसको करूँगा ऑफलाइन अकाउंट कर दूंगा मैं इसे। लोड होने देते हैं इसे, देखते हैं लोड होने के लिमिटेड एक्सपीरियंस कर दूंगा, क्योंकि वो नहीं तो फिर आ, अपना हॉटमेल आईडी वाईडी लॉगिन करके वो ऑनलाइन पासवर्ड वासवर्ड ले लेगा, नहीं चाहिए। इसको डाल देता हूँ नेम में Abinash, A B I N A S H कर दूंगा। नेक्स्ट, पासवर्ड नहीं देने वाला हूँ मैं। फिर फिर से बोले जस्ट मोमेंट लोडिंग होगा, फिर बोलेगा leave the things to us, we are setting up new things for you. ऐसा होता रहेगा वो धीरे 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 धीरे। छोड़ दें उसमें, आपको टाइम थोड़ा दे दें उसको, दो तीन मिनट में हो जाना चाहिए, या तो उससे कम टाइम भी कभी कभी लगता है, डिपेंड अपने सिस्टम। फिर से बोलूँगा वर्चुअल बॉक्स पे कर रहा हूँ तो काफ़ी ज़्यादा पूरा फॉर्मेटिंग प्रोसेस एक डेढ़ घंटा भी लग सकता है, दो घंटे भी लग रहा है मुझे ऑलमोस्ट, क्योंकि विंडोज़ टेन थोड़ा हैवी है। एक्सेप्ट किया मैंने। जस्ट ए मोमेंट लोड होने देते हैं। जस्ट ए मोमेंट फिर से लोड हुआ, ये ऐसे ही होता रहेगा। और do more access activity, yes okay कर दूंगा मैं। हम्म, देते हैं लोड होने के लिए। Just a moment, just a moment, just a moment, तब से बता रहा है, एक मोमेंट से ज़्यादा ले आई है, डेफिनेटली लेगा वो तो पता है मुझे। कोटान को एक्सेप्ट करते हैं, फिर जस्ट ए मोमेंट, ठीक है, मोमेंट आप कितना चाहो ले लो। काफ़ी फास्ट होता है एक्चुअली, अगर रियल सिस्टम में फॉर्मेटिंग आप करेंगे बिना वर्चुअल बॉक्स के काफ़ी जल्दी हो जाता है। आप फिर आपके सिस्टम की स्पीड के ऊपर डिपेंड करता है। Hi, let everything, we are getting everything ready for you.
It this might take several time, updates keep you safe in this online world, ऐसा कुछ आता रहता है, फिक्स है ये। Don't turn off your PC, turn off तो मैं करने नहीं वाला हूँ। लैपटॉप में मेरा फुल चार्ज है, पावर बाई चांस भी कहता है तो मुझे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। होने देते हैं इसको। मेरे लैपटॉप में कितना चार्ज है अभी? One minute to full charge, 99%, क्या फ़र्क है, चलो होने दो। फिर जैसे मैं बोला था let leave everything to us, फिर बोलेगा अपडेट के लिए छोड़ दो आप, सॉरी अपडेट आपको ऑनलाइन वर्ल्ड में सेफ रहने के लिए हेल्प करता है। होने देते हैं, पूरा दिखाना है, थोड़ा थोड़ा इसको दिखाना भी है आपको ताकि क्या क्या आता है पता चले आपको, नहीं तो फिर कंफ्यूज हो जाएंगे कि ये क्यों आ रहा है, ये क्यों नहीं आ रहा है। सो कलर चेंज होता रहता है, थोड़ा अच्छा लगता है इस टाइम पे। बट अगर आपका सिस्टम फॉर्मेटिंग के लगा हुआ है, आपको कुछ काम करना है, तो आप बहुत बेचैनी से वेट करते हैं कि जल्द लाइट वेट नहीं चाहिए, जल्दी ओपन हो जा, मुझे काम करना है। बट, uh, कोई नहीं, अच्छे से फॉर्मेटिंग होगा तो अच्छे से काम भी करेगा। जैसे कि मैंने बोला था, ये दिखा रहा है Windows stays update up to date to help protect you in online world, world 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 दुनिया में सेफ रखता है हमको ऑनलाइन दुनिया में। दुनिया जो है ऑनलाइन आजकल हो गया ज़्यादा, कोई नहीं, देते रहने के लिए ऐसे। अभी काफ़ी बस नेक्स्ट आ जाएगा लेट्स स्टार्ट और लेट्स इन समथिंग कुछ आएगा इस पर। ये क्या होता है ना, एक एक सॉफ्टवेयर जो अपना है ना सिस्टम पे इनबिल्ट जो आता है बाय डिफॉल्ट सॉफ्टवेयर्स, उनको इंस्टॉल करता है, उनको रेडी करता है, उनको एक्टिव करता है। विंडोज़ के साथ काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर इनबिल्ट जैसे कि अपना ब्राउजर माइक्रोसॉफ्ट एक्सप्लोरर हो गया, नेटवर्क हो गया, काफ़ी सारी चीज़ें रहते हैं, उसको सेटअप करना पड़ता है बाय डिफॉल्ट जो आते हैं उसके अंदर। स्निपिंग टूल, उसके बाद आपका स्टिकी नोट्स, कैलकुलेटर, मीडिया, काफ़ी कुछ आता है इसमें, वीडियो प्लेयर, सबको सेटअप करता है, एक एक चीज़ को इंस्टॉल करता है ये। जैसे वीडियो प्लेयर हो गया, विंडोज़ फोटो व्यूअर हो गया, सबको प्ले करता है वो। थोड़ा और वक्त दे देते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। Making sure everything is ready to go. अभी सब कुछ इंस्टॉल हो चुका है, फिर क्रॉस चेक कर रहा है सब सक्सेसफुली हुए नहीं हुए। अगर कुछ भी बाई चांस मिस होगा, कोई सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होगा, इंस्टॉल होने के टाइम एरर वगैरह आया होगा तो उसको रेक्टिफाई कर लेगा इस टाइम पे ये। Making sure everything is ready, almost there, let's get start. Okay, वो नहीं दिखाया, ठीक है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। डिस्प्ले ड्राइवर, फिजिकल ड्राइवर कुछ पूछ रहा है, इंटरनेट पूछ रहा है, इंटरनेट को मैंने कर दिया अलाउ। <clears throat> डेफिनेटली स्लो होगा, मैं आपको बता चुका हूँ स्लो हो रहा है ये। स्क्रीन पे भी आप देख सकते हैं कि वर्चुअल बॉक्स में चल रहा है। अगर मुझे इसको इस पर राइट क्लिक करके देते हैं, थोड़ा टाइम ले रहे हैं, देते हैं इसको टाइम। ये अभी तक लोड हो रहा है। इस पर मैं राइट क्लिक कर चुका हूँ ऑलरेडी। सर्च पे आएगा, इस पर आएगा search Cortana icon, sorry show search icon, तो ये छोटा हो जाएगा स्क्रीन। अभी मैं स्क्रीन पर राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ पे आऊँ, पर्सनलाइज पे आऊँगा। पता ना टाइम थोड़ा रॉन्ग दिखा रहा है, कोई नहीं। इस पर क्लिक करेंगे, थोड़ा ये लोड होगा। फिर थीम्स पे आते हैं, desktop icon setting मैं ऑल अलाउ कर दूंगा तब आपको दिखा सकूं। अप्लाई, ओके। किधर गया, ज़्यादा ऊपर चला गया क्या? ठीक है, इसको ऊपर लेते हैं, क्लोज करते हैं। आइकन को स्मॉल कर दूंगा मैं, सॉर्ट बाय नेम कर दूंगा, स्मॉल, सॉर्ट बाय नेम हो गया इंस्टॉल। राइट क्लिक करके पर्सनलाइज पे जाएंगे तो मुझे ये दिख जाएगा सिस्टम। अभी विंडोज़ 2020 का लास्ट जो अपडेट था अक्टूबर में, उसके बाद से ये जो है ना चेंज हो गया है। मतलब पहले एक दूसरा वाला ओल्ड स्क्रीन आता था, अभी तो डिफरेंट आ रहा है। अभी अगर प्रॉपर्टीज़ पे आप क्लिक करते हैं, इस पीसी पे राइट क्लिक करके कुछ ऐसा विंडो आएगा टू थाउजेंड ट्वेंटी ट्वेंटी ऐसा आ रहा है। अभी इसके बाद जो नेक्स्ट अपडेट आया है, आ, मेरे ख्याल से नेक्स्ट अपडेट जो आया है वो ट्वेंटी ट्वेंटी अक्टूबर में आया है। उसके बाद से ये थोड़ा डिफरेंट खुल रहा है। अभी मेरे प्राइमरी सिस्टम पे अगर मैं आपको दिखाऊं, राइट क्लिक, अपडेट होने के बाद कुछ ऐसा आएगा। उसके लिए ये सिस्टम भी स्लो पड़ चुका है। देखिए अविनाश प्रोसेसर डिटेल्स, राम वगैरह डिटेल आ रहा है। ये देखिए नीचे थोड़ा आएंगे तो ये देखो two one H one install date, काफ़ी कुछ आ रहा है। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगे और आपको समझ में आ गया कैसे फॉरवर्डिंग करते हैं। आप इसको यूज़ करके कोई भी लैपटॉप सिस्टम फॉरवर्डिंग कर सकते हैं। कुछ कुछ सिस्टम पे एफ ट्वेल्व होता है, कुछ कुछ सिस्टम पे एफ इलेवन होता है। अगर आपका एफ ट्वेल्व एफ इलेवन काम नहीं करता तो एफ एन, एफ एन जो बटन आता है विंडोज़ बटन के साइड में कंट्रोल आल्ट विंडोज़ के बीच में, तो उस एफ एन को प्रेस करते हुए आप F eleven F twelve press कर सकते हैं ताकि आपका फॉर्मेटिंग हो जाए, उसमें आपको कोई डिफिकल्टीज नहीं होने वाली। कोई भी डिफिकल्टीज आ रहा है आप प्लीज़ कमेंट कीजिए, मैं इसके ऊपर थोड़ा और शॉर्ट वीडियो बना के दे दूंगा। अगर आपको कोई बटन आपका नहीं आ रहा है, क्या नहीं आ रहा है, तो कैसे बूट तो मैनेजर को अनेबल करते हैं, डिसेबल करते हैं, वो आपको मैं दिखाने वाला हूँ। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा। जरूर अगर आपको वीडियो अच्छा लगा प्लीज़ लाइक कीजिए, और कोई भी आपका सवाल है, सुझाव, आपका दूसरे टॉपिक पे भी आपको वीडियो चाहिए प्लीज़ कॉमेंट कीजिए। अगर आपके दो जी आपको अगर आपको अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के साथ प्लीज़ इसको Share कीजिए, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ Subscribe कर दीजिए ताकि आप मेरा कोई भी वीडियो मिस ना करें। तो आपका कोई भी, और बेल आइकन को भी हिट कर दें तो कभी भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूँ तो आपको इमीडिएटली नोटिफिकेशन मिल जाएगा कि Abinash World is uploaded new video, तो आप मेरा कोई भी वीडियो मिस नहीं करें। तो इसी के साथ आ, मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।